बात कर लेते हैं आदमखोर भेड़िए की। बहराइच में आदमखोर भेड़िए का आतंक खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। एक के बाद एक 5 भेड़ियों को कड़ी मशक्कत के बाद वन विभाग ने पकड़ लिया, लेकिन अब भी आदमखोर गांव में घात लगा करके हमले कर रहा है। अब आदमखोर भेड़िए ने फिर हमला कर दिया, जिसमें एक 12 साल की बच्ची जख्मी हो गई। ड्यूटी पर तैनात प्रशासनिक अफसरों की टीम ग्रामीणों को सतर्क रहने की लगातार सलाह दे रही है। बताते चले कि मंगलवार को वन विभाग की टीम ने एक और भेड़िए को पकड़ लिया, लेकिन देर होते होते भेड़िए ने फिर से हमला कर दिया। पकड़ा गया भेड़िया आदमखोर भेड़ियों के झुंड में शामिल था। हालांकि छठा भेड़िया अब भी पकड़ में नहीं आया। वन विभाग की टीम ने जानकारी दी कि छठे भेड़िए को भी पकड़े गए आदमखोर के साथ देखा गया था, लेकिन वो घने पेड़ों की ओर भाग गया। खबर ये कि भेड़ियों ने अपने हमले का तरीका बदल दिया है, वो और भी ज्यादा सतर्क हो गया है। आपको हम बताते हैं कि आदमखोर जो भेड़िया है उसका जो सरदार है वो लंगड़ा सरदार है, वो अभी तक फरार है, जिससे लगता है कि अब जो हालात हैं वो बहुत ज्यादा गंभीर बन चुके हैं। हालांकि इसको पकड़ने का प्लान क्या है वो भी आपको लगातार हम बताते हुए, क्योंकि उसको आइसोलेट किया जाएगा, ये वन विभाग की रणनीति बाकायदा पूरी तरीके से है। ड्रोन का इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि ड्रोन को देखते ही ये जो भेड़िया है वो भाग जाता है, अपने लोकेशन को ये चेंज कर लेता है। इसी वजह से प्लानिंग ये हुई है कि डिजिटल के बजाय अब मैनुअल तरीके अपनाए जाएंगे, यानी कि डिजिटल का इस्तेमाल कम से कम होगा। ये जो भेड़िए हैं वो बहुत शातिर हैं। आपको मालूम होगा 6 भेड़ियों को लेकर के जानकारी सामने आई थी, 5 को पकड़ लिया गया है, एक अभी बाहर है। इसी बीच बड़ी खबर, बहराइच में फिर से भेड़ियों का हमला देखने को मिला। 12 साल की लड़की पर हमला किया गया। लंगड़े भेड़िए की तलाश फिलहाल जारी है, 50 गांवों में इस वक्त तलाश जारी है। तो बड़ी खबर आपके टीवी स्क्रीन पर, दरअसल भेड़िया जो कि लगातार वहां पर आतंक का दूसरा नाम हो चुका है, वहां पर खौफ का पर्याय बन चुका है और इस वक्त ग्रामीणों में डर है, दहशत का माहौल है। 50 गांवों में तलाशी अभियान इस वक्त चलाते हुए वहां पर जो स्थानीय टीम लगी हुई है। इसके अलावा क्योंकि इनके लोकेशन को कैप्चर करने की लगातार कोशिशें हैं, ट्रेस करने की लगातार कोशिशें हैं। 12 साल की लड़की पर हमला किया गया है। जाहिर है कि जो छोटे उम्र के बच्चे हैं उनकी मनोदशा इससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती है। अभी तक 10 लोगों की मौत हो चुकी है। अब खबर ये कि एक और बच्ची को भेड़िए ने निशाना बनाया।
हमला हो गई, भेड़िए आए थे, घर में सो रहे थे और घर में से खींच के लेके गए सड़क तक। जब चिल्लाने लगी तब एक जैसे वो बाहर एक ठो सो रहा था, धान फान देख रहा था, जब वो ही देख पाया है, जब कस के चिल्लाने है तब छोड़ाई नोड़ाई।
भेड़िया उठाए लइगा साहब। तो गांव के सब दौड़े और छोड़ाई ने देखे ने साहब, रात भर जागे हन तो हम सो गए साहब, जान नहीं पाए न देखे हन। और गांव भर देखे से तब चढ़ाई से अत्ते बड़ा है कबरा कबरा सड़क पर लगे लगा है। यह दहियन घाटी में लाग है साहब और दे इत्थी लाग है यहाँ कनपटा
मैकीपुरवा ग्राम पंचायत के गड़ियनपुरवा राजस्व ग्राम में आज भेड़िए का पुनः एक हमला हुआ है और उसमें बच्ची बच गई है, क्योंकि ग्राम पंचायत में जो प्रशासन की टीम लगी हुई है, विगत 7 दिनों से कोई घटना नहीं घटी थी। कल एक भेड़िया पकड़ा भी गया था और बच्ची इस समय CSC Mahsi में है और हम यहीं पे आए लेकर आए हैं उसके इलाज कराने के लिए और उसकी उम्र जो है लगभग 12 साल के आसपास।
तो लोगों में इस वक्त भय का माहौल है, लोग खौफजदा हैं। भेड़िए ने एक और लड़की पर हमला कर दिया, हालांकि वो भी अस्पताल में एडमिट है। हम आपको आगे एक रिपोर्ट दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को सुनते हैं। ठीक है, तो फिर हम आपको खालिद हुसैन की एक रिपोर्ट दिखा देते हैं, क्योंकि भेड़िए का जो आतंक है वो लगातार जारी है। इसी बीच एक लड़की को भी अपना शिकार बनाया, हालांकि लड़की अभी सुरक्षित है, अस्पताल में एडमिट है। खालिद हुसैन की एक रिपोर्ट अब आपको दिखाते हैं।
कि मैकूपुरवा गांव में बीती रात एक 12 साल की मासूम सुमन पर आदमखोर भेड़िए ने हमला करके घायल कर दिया और उसको खींच के सड़क पर ले गया। परिवार के लोगों ने शोर मचाया और आदमखोर भेड़िए से बच्ची को बचाया और आनन फानन में बच्ची को महसी के CSC अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां बच्ची की हालत गंभीर देखते हुए डॉक्टर ने फर्स्ट ट्रीटमेंट दिया और उसको बहराइच की मेडिकल कॉलेज में इलाज के लिए भेज दिया। आप देख सकते हैं कि बच्ची किस तरह से घायल है, जख्मी है। बच्ची की हालत गर्दन में इसके जख्म है, इसके तो काफी गंभीर अवस्था में इसको लाया गया है। बच्ची को लाया गया है, बच्ची की हालत गंभीर है। परिवार के लोग और गांव के लोग इस बच्ची को आनन फानन में मेडिकल कॉलेज लेके आए हैं, जिसका इलाज के लिए अंदर लेके जाया जा रहा है। खालिद हुसैन, भारत 24, बहराइच।
तो बहराइच में भेड़िए ने फिर से हमला कर दिया। भेड़िए ने दो बच्चों पर हमला कर दिया, दोनों बच्चों को अस्पताल में एडमिट किया गया। ये बड़ी खबर के तौर पर आपको जानकारी हम दे रहे हैं। बहराइच की अगर बात करें तो भेड़िए ने फिर से अटैक कर दिया है। खबर यह है कि भेड़िए ने दो बच्चियों को दरअसल निशाना बनाया। दोनों बच्चों को फिलहाल अस्पताल में एडमिट कर दिया गया है। लेकिन जिस तरीके से इस वक्त हालात हैं, आपको मालूम है कि 6 भेड़ियों को लेकर के जानकारी सामने आई थी, उसके बाद 5 भेड़िए को पकड़ लिया गया है। लेकिन एक जो इनका लीडर बताया जा रहा है, लंगड़ा भेड़िया, उसके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है। खबर यह है कि ये जो लंगड़ा भेड़िया है वो उनमें सबसे ज्यादा होशियार है, सबसे ज्यादा शातिर है। यही कारण है कि वहां पर जितने भी कदम उसको पकड़ने के लिए उठाए जाते हैं, दरअसल वो तमाम कदम नाकाफी साबित हुए हैं, क्योंकि ये जो भेड़िया है वो लगातार अपनी मूवमेंट को, लगातार अपनी लोकेशन को चेंज कर रहा है। और अब खबर यह है कि दो बच्चियों पर और हमला हुआ है। तो पांचवें भेड़िए को रेस्क्यू शेल्टर भेजा गया है। ये एक बड़ी खबर। वन विभाग की टीम ने कल पांचवें भेड़िए को पकड़ लिया था। बहराइच में अभी भेड़िए की तलाश जारी है। बहराइच में अब तक भेड़ियों के हमले में 10 की मौत हो चुकी है। और इसी बीच खबर ये कि जिस पांचवें भेड़िए को वन विभाग की टीम ने पकड़ा था, अब उसे शेल्टर होम भेज दिया गया है। एक एक करके तमाम भेड़ियों तक पहुंचते हुए वन विभाग की टीम, लेकिन अभी भी जो ग्रामीण हैं वो खौफजदा हैं, लोगों में एक भय का माहौल है क्योंकि आतंक लगातार इन भेड़ियों का बढ़ता जा रहा है। इलाके के जो लोग हैं इस वक्त डरे हुए हैं और डर के वजह से लोगों ने अपने घर में छोटे छोटे बच्चों को दूर दराज भेज दिया है, अपने रिश्तेदार के घर भेज दिया है ताकि भेड़िया उन पर ना हमला कर दे, उनको अपना शिकार ना बना ले। तो लोगों में ये डर का आलम है। आप समझ सकते हैं इस बात से कि किस तरीके से वहाँ पर लोग खौफजदा होंगे। खबर ये भी सामने आई कि अलग अलग घरों से व्यक्ति लगातार पहरेदारी कर रहे हैं ताकि ये जो भेड़िया है उसको पकड़ा जा सके। तो अगर प्रशासन की बात की जाए तो अब तक वन विभाग ने कार्रवाई करते हुए 5 भेड़ियों को पकड़ लिया और उन्हें सुरक्षित स्थानों पर भेजा भी जा चुका है। 3 अगस्त से 10 सितंबर तक 5 भेड़ियों को पकड़ा गया है। अब आपको हम ग्राफिक्स के जरिए कुछ बड़ी बातें बता रहे हैं। देखिए, 8 अगस्त वन विभाग ने दूसरा भेड़िए को पकड़ा। इसके बाद इससे पहले अगर बात करें तो 3 अगस्त को मादा भेड़िया को पकड़ा गया है। 8 अगस्त को भी वहां पर नर भेड़िए को पकड़ा गया। 18 अगस्त को तीसरा भेड़िया पकड़ा गया। 29 अगस्त को नदी के किनारे चौथा भेड़िया मिला। इसके बाद 10 सितंबर को पांचवा भेड़िए को ट्रेस कर लिया गया। लेकिन अभी जो सबसे खतरनाक है यानी कि इनका जो टीम लीडर है वो अभी तक फरार है, यानी कि अभी तक वन विभाग के हाथ उस तक नहीं पहुंचे हैं। अब उसके बारे में भी आपको ग्राफिक्स के जरिए बता देते हैं कि आखिरकार उसको पकड़ने की क्या रणनीतियां यहाँ पर अपनाई जा रही है, क्योंकि वो बहुत शातिर बताया जा रहा है। अभी तक हमने आपको तारीख दर तारीख बताई कि किस तरीके से वहां पर वन विभाग की तरफ से ऑपरेशन चलाया जा रहा है।